हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका अपने चैनल विभा क्रिएशन में। आज मैं आप सबके लिए बैगन की बहुत ही टेस्टी रेसिपी लेकर आई हूँ। तो अगर आप बैगन की सब्ज़ी खा खा कर परेशान हो चुके हैं तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। तो फ्रेंड्स, इसे बनाने के लिए मैंने लिए हैं एक बैगन। एक इस तरह का हमें बैगन लेना है फ्रेंड्स, और अब हमें इसे इस तरह से गोलाई में काटना है। इसे पतले पतले पीसेस कट कर लेने हैं इस तरह से। बहुत ही यमी और बहुत ही टेस्टी रेसिपी है फ्रेंड्स ये। तो फ्रेंड्स ये देखिए सारे बैगन कट हो चुके हैं। अब हम इसकी मैरिनेशन तैयार कर लेते हैं। तो इसके लिए मैंने लिए हैं अमचूर powder one tablespoon, one tablespoon लाल मिर्च पाउडर, वन टेबल स्पून हल्दी पाउडर, वन टेबल स्पून गरम मसाला, वन टीस्पून हींग लिया है मैंने और वन टेबल स्पून नमक लिया है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। वन टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर और अब हम इसमें two tablespoon bread crumbs डालेंगे। सारे इंग्रेडिएंट्स को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। और अब हम एक एक बैगन लेंगे और उसके ऊपर इस तरह से हमें ये लगा देना है। सारे मसाले को अच्छे से लपेट लेना है इसमें, इस मिक्सचर को इस तरह से दबा दबा कर, ताकि अच्छे से इसमें स्टफ्ड हो जाए। तो बहुत ही टेस्टी रेसिपी है फ्रेंड्स, आप इसे बनाकर गर्मा गर्म खाएं, बहुत ही टेस्टी लगेगी। बहुत ही क्रिस्पी बनकर तैयार होती है फ्रेंड्स ये। तो आप मेरे वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा, तभी आप इस रेसिपी को अच्छी तरीके तरीके से समझ पाएंगे। अब हम इसे मैरिनेट होने के लिए रख देंगे दस मिनट के लिए। तो जब तक ये मैरिनेट हो रहा है तब तक हमने गैस पर एक पैन को डाल दिया है गर्म होने के लिए। जब पैन हमारा गर्म हो जाएगा उसके बाद हम इसमें डालेंगे टू टेबल स्पून ऑयल। ऑयल को अच्छे से गर्म होने देना है। अच्छी तरीके से हमें फैला देना है पैन में इसे।
अब हम एक एक बैगन को इसमें डालते जाएंगे, मैरिनेट किए हुए बैगन को। अच्छी तरीके से मैरिनेट हो चुका है, स्टफ्ड हो चुका है अच्छे से सारे मसाले इसमें। इस तरीके से गोल गोल घुमाते हुए हमें चारों तरफ से बैगन को रख देना है इसमें। और अब हम इसे मीडियम फ्लेम पर बनाएंगे, हाई और लो फ्लेम पर नहीं बनाना है, मीडियम फ्लेम रखना फ्लेम रखना है हमें गैस का। जब एक तरफ से क्रिस्पी ब्राउन हो जाएगा फिर हम दूसरे तरफ से भी क्रिस्पी ब्राउन होने तक इसे पकाएंगे। गैस का फ्लेम हमें मीडियम रखना है। तो ये देखिए कितना खूबसूरत कलर आया है फ्रेंड्स इसका, और बहुत ही हमें दिख भी रहा है और बहुत ही हमें खाने में भी लगता है फ्रेंड्स ये। तो फ्रेंड्स आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा अपने घर पर, और प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि ये कैसा बना है। तो फ्रेंड्स ये देखिए अब हम दूसरे तरफ से भी इसे क्रिस्पी ब्राउन होने तक पका लेंगे। इस तरह से पलटना है हमें। अब हम इसे फिर से ढककर 10 मिनट के लिए पका लेंगे मीडियम फ्लेम पर। जब ये क्रिस्पी ब्राउन हो जाएगा फिर हम इसे निकाल लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स कितना यमी दिख रहा है ये। तो इस तरह से पलट कर हम दूसरी तरफ से भी पका लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स हमारा जो bainganbhaja है वो बिल्कुल तैयार हो चुका है। बहुत ही क्रिस्पी बना है ये, बहुत ही यमी फ्लेवर भी है, है इसका। अगर आप खाएंगे तो बहुत ही यमी फ्लेवर आएगा। तो आप प्लीज़ आप इसी तरीके से ज़रूर बनाएं अपने घर पर। अब हम इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं फ्रेंड्स। तो एक एक करके हम सारे पहले इस प्लेट में निकाल लेंगे सारे के सारे, उसके बाद हम इसकी प्लेटिंग कर लेंगे। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी bainganbhaja की रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि ये कैसा बना है। बहुत ही टेस्टी रेसिपी है फ्रेंड्स इसकी, आप एक बार घर पे ज़रूर ट्राई कीजिए। अब हम इसके ऊपर स्प्रिंकल करेंगे एक चुटकी चाट मसाला। इसके और भी ज़्यादा चटपटा लगेगा खाने में ये।
और थोड़े से धनिया पत्ती हम डालेंगे इसके ऊपर। तो फ्रेंड्स, हमारा bainganbhaja बिल्कुल खाने के लिए तैयार है। बहुत ही क्रिस्पी बना है ये। आप इसे गर्मा गर्म खाएं और बहुत ही टेस्टी लगेगा खाने में ये आपको। तो फ्रेंड्स, मेरी वीडियो को पूरा लास्ट तक देखने के लिए आप सबका दिल से धन्यवाद। और अगर मेरी रेसिपीज आपको अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ आप इसे लाइक कर दें, और अगर अच्छी नहीं लगती तो आप इसे डिसलाइक भी कर सकते हैं। Thank you friends.